छिंदवाड़ा जिले के विधानसभा अमरवाड़ा के अंतर्गत आने वाला गांव खिरोटी में बिजली विभाग के पावर हाउस में ऑपरेटर की लापरवाही से बाईस गांव में बिजली अड़तालीस घंटे बंद रही, जिससे किसानगण परेशान हुए। इन्होंने पावर हाउस आकर बिजली विभाग के ऑपरेटर से बात की। किसानों ने ऑपरेटर से शांतिपूर्ण तरीके से अपनी बातें रखी। किसानों ने जब ऑपरेटर से पूछा कि लाइट क्यों बंद है तो ऑपरेटर ने जानकारी में बताया कि बबला मालवी द्वारा नाइट में आकर लाइट को फॉल्ट करके वो गया है, जिससे लाइट बंद रही। इससे किसानगण और आक्रोशित हो गए और उन्होंने मांग की है कि बबला ऑपरेटर को हटाया जाए, जिससे हम लोगों की परेशानी कम हो सकती है। आपको बता दें कि इससे पूर्व भी ये घटना बबला के ऑपरेटर रहते हुए किसानों के साथ मारपीट पावर हाउस में की गई थी। यदि बिजली लगातार उन्हें नहीं मिलेगी तो आने वाले दिनों में उग्र आंदोलन का इशारा भी उन्होंने किया है।
परेशानी ये भाई साहब, हमारे यहाँ अड़तालीस घंटे से रात में और डी एल की और ए जी की तीनों लाइन, दोनों लाइन बंद है और हम लोग जितने किसान हैं बहुत परेशान हैं। कम से कम यहाँ इस फीडर में बाईस गांव आते हैं और पूरे बाईस गांव में बिजली नहीं है।
जी। जी।
और हम लोग आते हैं तो यहाँ मतलब जो ऑपरेटर है वो चले गए कहाँ, हड़ताल में, हड़ताल में चले गए हैं और आके और बिजली बिगाड़ देते हैं और बिगाड़ने के बाद फिर हड़ताल का वो बहाना करते हैं।
जी। जी।
तो इस तरीके से हम लोग इतने परेशान हैं, कुछ समझ में नहीं आ रहा है क्या किया जाए। हमको कम से कम चौबीस घंटे वाली बिजली भी पर्याप्त चाहिए, दस घंटे वाली बिजली भी पर्याप्त चाहिए। दस घंटे वाली बिजली आठ घंटे छः घंटे मिलती है मुश्किल से। चार बजे चालू करने वाली छः बजे चालू करते हैं, उसके बाद बारह बजे बंद कर देते हैं। इसमें हम लोग किसानों को कहीं से कहीं तक मतलब कहना चाहिए परेशानी का सामना करना पड़ता है और हम लोग संतुष्ट नहीं हैं। और नहीं तो हम इसके अलावा हम कुछ भी करने के लिए तैयार हैं। हम चाहे हड़ताल कर दें, चाहे चक्का जाम कर दें, चाहे कुछ ना कुछ हमको करना पड़ेगा।
किसानों को दस घंटा लाइन देने का है, यहाँ दस घंटा लाइन देते च नहीं।
जी। जी।
चार बजे रात से लाइन देने का है, देते हैं हमको छः बजे और आठ घंटा या सात घंटा लाइन देते हैं और लाइन काट लेते हैं।
जी। अभी कितने दिनों से आपको लाइट नहीं मिली है?
हमको जो कम से कम नहीं तो एक महीना से परेशानी है हमको, और अभी तीन दिन तो पूरी लाइन ही नहीं है, कुछ नहीं है तीन दिन।
जी, कौन कौन से गांव में लाइट नहीं है?
जे बड़ेला, केकड़ा, लिंगपानी, खामी, देवरी, चार गांव, जो सब पूरे यहाँ जितने फीडर में आते हैं ना, सब बहुत परेशान में।
अभी तीन दिनों से लाइट नहीं है।
बिल्कुल कुछ भी लाइन नहीं है तीन दिनों से।
आप क्या चाहते हैं?
हम जो चाहते हैं कि प्रशासन शासन हमको लाइन पूरा का पूरा दे, बिल पूरा दे रहे हैं तो दस घंटा काश्तकारी में लाइन दे और खेत घर वाली जो चौबीस घंटा लाइन दे।
और हम किसान बहुत बड़े मजबूर हैं तथा हमारे घर में की लाइट भी नहीं है और न खेत की है। और यहाँ पीछे आकर के जो फीडर चलाते हैं जो बबला करके, वो हम किसान लोगों को ज़्यादा परेशान कर रहा है, वो आके बिगाड़ कर चला जाता है।
जी।
INBCN news के लिए गजानन बोरकर के साथ राजेश उइके की रिपोर्ट।